तो चलिए आज हम इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे ये जो फार्मूला लिखे हैं चार, sine C plus sine D equal to इतना, sine C minus sine D equal to इतना, cos C plus cos D equal to इतना और cos C minus cos D equal to इतना। आप लोग तो फार्मूला याद कर लेते हो और यदि नहीं भी याद होता होगा तो उसके लिए हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, जाकर आप उस वीडियो को देखिएगा, आप लोग को याद करने का ट्रिक मालूम चल जाएगा और आप कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है। और अपने दोस्तों में भी जरूर आप लोग बताइएगा कि इस तरह से बनाओगे, इस तरह से याद करोगे, आप कभी नहीं भूलोगे। लेकिन उसके साथ इसको proof करना कैसे सीखेंगे? हमारे कुछ स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर इसको proof करके बताइए, इसको <coughs> इसको <coughs> इसको proof करने का दो तरीका है। देखिए आप लोग तो अक्सर जानते हैं कि त्रिकोणमिति का कोई भी क्वेश्चन हो, यदि उसको proof करना होता है तो ये होता है एल एच एस, आपको तो पता है, और ये होता है आर एच एस। तो मेरे दोस्त आपको ये बात पता है कि एल एच एस और आर एच एस, तो हम त्रिकोणमिति में क्या करते हैं, trogo में क्या करते हैं, हम एल एच एस को लेकर के आर एच एस proof कर लेते हैं, और नहीं तो आर एच एस को लेकर के एल एच एस proof कर लेते हैं, और नहीं तो एल एच एस का proof करके और आर एच एस को हल करके, मतलब एल एच एस को हल करके और आर एच एस को हल करके दोनों को बराबर कर लेते हैं, तो हमारा कॉम्बिनेशन ठीक हो जाता है, हमारा proof सही हो जाता है, ठीक है। एक बात जानते हैं, तो वही इसमें भी है, इसको हम दोनों तरीके से proof कर सकते हैं, एल एच एस को लेकर के आर एच एस और आर एच एस को लेकर के एल एच एस। तो हम इस वीडियो में आप लोग को आर एच एस को लेकर के एल एच एस proof करना सिखाएंगे, क्योंकि ये तरीका हम हर जगह यूज करते हैं और बहुत जल्द आप लोग भी सीख जाओगे, आपको ज़्यादा दिमाग भी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगा, इसलिए हम यही यूज करेंगे, ठीक है। और तीन question, sine C minus sine D, cos C plus cos D, cos C minus cos D, ये तीन आप लोग को proof करना होगा। जस्ट एक question number sine C plus sine D वाला जो फार्मूला है, इसी तरह तीनों proof होंगे। तो आप क्या बना दोगे और बना करके मेरे व्हाट्सएप पर शेयर करना, हम उसको चेक करेंगे और आपको रिप्लाई जरूर देंगे, ठीक है। इन तीन को आपको करना होगा, ओके। तो चलिए हम इसको पहले proof करके दिखाते हैं। पहले इसको हटा लेना, आइए इसको हटाने के बाद हम लोग इसको proof करके आपको दिखाते हैं, ठीक है। बहुत मजा आएगा बनाने में, बहुत ईजी है और तीनों आप लोग बनाकर मेरे को दिखाइएगा, ठीक है। देखिए ये है हमारा एल एच एस और ये है आर एच एस, ठीक है। हम चलते हैं आर एच एस से, इसको हम proof करने चल दिए, ठीक है। आर एच एस क्या है, two sine C plus D by two into cos C minus D by two, यह है हमारा। अब देखिए क्या करते हैं, यहां से हम किससे चल रहे हैं, आर एच एस से चल रहे हैं। यहां पर लिखना जरूरी है आर एच एस से, ठीक है, आर एच एस से ही है, हमने लिख लिया। अब इसके बाद क्या करेंगे, बहुत ईजी है कि c plus D by two और c minus D by two, इसको क्या करिए मेरे दोस्त, इसको मान लीजिए, माना c plus D by two को हमने a मान लिया तथा c minus D by two को हमने b मान लिया, ठीक है। इसको हमने माना a और इसको माना b, तो क्या हो जाएगा, यहां से तो टू साइन है तो a हो जाएगा टू साइन ए, इसको हमने a माना ना तो a हो गया, इनटू तो into cos cos c minus D by two को हमने क्या मान लिया, b, तो यहां पर हो जाएगा b। यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं होगा, बहुत ईजी है सारे, मतलब तीन क्वेश्चन जो बच गए, तीन फार्मूला, आप लोग उसको भी जस्ट वैसा ही बनाना, ऐसा ही बनाना बन जाएगा, ठीक है। तो two sine A into cos B. अब तो यहाँ से एक फार्मूला आपको याद करना बहुत जरूरी है, जो कि आपको पहले फार्मूला ऐसा बताए हैं, ठीक है। Two sine A into cos B, two sine A into cos B आ गया, तो इसका फार्मूला क्या होता है, याद नहीं है? याद तो करना होगा यार, क्योंकि Ganit पढ़ रहे हो, मैथ पढ़ रहे हो, तो आपको तो कुछ याद करना पड़ेगा, स्ट्रगल करना पड़ेगा, तभी हम मैथ सीख पाएंगे हम लोग, ठीक है, मेहनत तो करना पड़ेगा। तो two sine A into cos B का फार्मूला होता है, क्या होता है, sine A plus B plus sine A minus B होता है। हमने इसको इसमें कन्वर्ट कर दिया, ए आ गया। अब क्या करेंगे, देखो यहाँ ए है और यहाँ बी है, यहाँ ए है और बी है। अब हम क्या करेंगे, ए और बी, ए का मान ए है और बी का मान ए वाला है, यहां पर रख देंगे, लिखेंगे ए तथा बी का मान देने पर। proof करने वाला में कोई खास चीज नहीं होता, उसी चीज को घुमा फिरा करके वही ला देना पड़ता है, और इसमें proof में कुछ होता नहीं है, ठीक है ना। तो ए और बी का मान इसमें देंगे तो क्या हो जाएगा, साइन ए, ए का मान है C plus D by two plus, तो प्लस बी, बी का मान है C minus D by two, okay. अब प्लस फिर साइन है तो साइन ए, ए का मान है C plus D by two, C plus D by two minus तो माइनस, बी का मान क्या है C minus D by two, C minus D by two. अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। साइन का साइन, इन दोनों का एलसीएम दो हो जाएगा, भाग देंगे एक बार में एक ले और सी प्लस डी से सी प्लस डी, अब प्लस इसको भाग देंगे एक बार में एक ले और सी माइनस डी से C minus D plus sine, इन दोनों का एलसीएम दो, भाग देंगे एक बार में एक ले और सी प्लस डी से सी प्लस डी माइनस, इसको भाग देंगे एक बार में एक ले और इतना से करेंगे तो देखो ये जो माइनस है इसमें गुना कराएगा तो माइनस सी और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। यहाँ पर आप लोग मिस्टेक नहीं करना, ठीक ना, कुछ बच्चे मिस्टेक करते हैं क्योंकि माइनस इसमें मल्टीपल कर रहा है, ठीक है, ध्यान देना। तो सी से और माइनस ले minus C minus minus plus D हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ माइनस डी, यहाँ माइनस डी और plus D cancel, C C two C, यानी अगला स्टेप में साइन कितना टू सी बाई टू और प्लस साइन, और यहाँ से देखो minus C plus C cancel, D D two D, two D by two, eight two two cancel, two two cancel, क्या हो गया लास्ट में बच गया आपका साइन सी और प्लस साइन डी। हमने क्या किया, जो एल एच एस था वहां पर हमने यहाँ पर ला दिया। ओके, आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। और इसी तरह से आप लोग sine C minus sine D को सॉल्व करिए, cos C plus cos D को सॉल्व करिए और cos C minus cos D को सॉल्व करिए। है बहुत इजी, बस आप लोग इसको बनाना सीख लीजिए। आप लोग कभी नहीं बनाए रहते हैं ना, इसलिए कंफ्यूजन पड़ते हैं। ये सब कुछ नहीं है, बहुत इजी है, बस आपको फार्मूला याद होना चाहिए सभी चीज का। जैसे यहाँ पर two sine A into cos B का आया तो इसको भी हम ट्रिक से बताए हैं कैसे याद करना होता है। Sine C plus sine D का फार्मूला ये होता है, sine C minus sine D का क्या फार्मूला होता है, वो सारे हम ट्रिक से बताए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ, उम्मीद क्या करता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहे हैं और ट्रिक से बताए हैं इसको कैसे याद करना है। उस वीडियो को आप लोग दो चार बार देख लेना, दो चार बार ज्यादा हो जाएगा यार, दो बार देख लेना और अपने आप में उसको कन्वर्ट करके और फिर से बिना देखे, मतलब बिना फार्मूला देखे अपने खुद से उसको लिखना सीखो। और ट्रिक मतलब जो वीडियो देखने के बाद बात कर रहे हैं, जब वो वीडियो देख लेंगे ना उसके बाद ये देखेंगे तो आप मैं, मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि हंड्रेड परसेंट आपको याद हो जाएगा, बशर्ते आपको अपने आप में ढाल करके, मतलब अपने आप में उसको निचोड़ ला करके और बिना देखे हुए उसको लिखिए कॉपी पर दो से तीन बार, आपको याद हो जाएंगे। नहीं आता है तो मेरे से कांटेक्ट करो eight three eight three eight nine six one one nine, आपको हम एक बार फिर से समझा देंगे। ओके, तो चलिए आज के लिए इतना ही। तब तक आप लोग इन तीन क्वेश्चन जो छोड़ दिए थे उसको सॉल्व करके जरूर दिखाइएगा। ओके।